नमस्कार स्वागत है आपका बेटियों को समर्पित हमारी खास पेशकश में मैं हूँ आपके साथ मीना शर्मा विकलांगता हमारे समाज में आज भी अभिशाप मानी जाती है लेकिन हंदुस्तान की एक बेटी ने इसी विकलांगता को शिकस्त देकर दुनिया में अपनी नई पहचान बनाई है राजस्थान की बेटी और हर्याना की ये बहुँ आज देश का गौरव है तो निराशा को उम्मीद में बदलने का दूसरा नाम मिलिए दीपा मलिक से जिन्दगी तुमने रेत बना कर दी तो क्या इसे अपनी मुठी में से पिसलने दूगी मैं अपने आसों से गूंद कर गागर बना खुशियों से भर दूगी जिन्दगी तुमने लंगडी बना कर दी तो क्या इसे इस कुरसी पर घिसकने दूगी मैं तो हिम्मत हूँ अपने द्रिण निश्चे से उन्हें बिन सहारे के चल दूँगी अगर आप जिन्दगी में कुछ कर गुजरने का सपना देखते हैं तो 44 वर्षिय दीपा मलिक की ये मुस्कुराहट आपकी उडान को नए पंक दे सकती है धावों से हताश होने की बजाए कैसे उन्हें काम्यावी का जरिया बनाएं या आप दीपा मलिक से सीख सकते हैं हर सूरत में खुश रहने वाले इस चेहरे के पीछे दर्द और सफलता की एक लंबी कहानी है काफी फक्त लगा ये पता लगाने में कि ट्यूमर स्पैनल कॉर्ड के अंदर है और उसकी फिर सरजरी हुई फिर रिहाब हुई लगबग तीन एक वर्ष का जो ये एक स्ट्रगल रहा और उसके बाद धीरे धीरे दुबारा चलना सीखा माता पिता की तपस्या से बजपन का वो दौर निकल गया और आर्मी ओफिसर से शादी के बाद वो दो बेटियों की माँ अपने घरेलू जीवन में बेहत खुश थी लेकिन 1999 में एक बार फिर स्पाइनल कोट पे टूमर की शिकायत ने दीपा की जिन्दगी बदल दी वो लगवे का शिकार हो गई तीन ओपरेशन और 181 टांकों के बाद तेड़ साल बिस्तर पर रही तो परिवार ने ही आशंकाओं के सवाल छोड़े ऐसे में दीपा ने तै कि भले ही कमर के नीचे का हिस्सा काम न करे वो अपनी बेठियों की जिम्मेदारी पक्षू भी निभाएगी लेकिन अब लोग अपाहिज कहने लगे खुश होते वे भी लोग हमको उदास समझते थे, बेचारा समझते थे या यू समझते थे कि अब हमारे जीवन में कुछ नहीं बचा क्योंकि अरे तो अब अंग हो गई है या मुझसे जो जुड़े वे लोग हैं, मेरे बच्चे हैं, मेरे पती हैं, मेरे इनलॉज हैं मैं उन सब पर एक बोज बन गई हूँ और मेरा जीवन एक कमरे में वेतीत हो जाएगा I think यह जो कुछ धारनायती, यह मुझे तंग करती थी और यही जो नेगिटिविटी थी, उसको मैंने उसी पर फीड करकर और अपने आपको एक पॉजिटिव आटिट्यूट में ढालकर उन सब चीजों का जवाब देने के लिए एक Ability Beyond Disability का मिशिन सेट आउट किया ऐसे वक्त में तीपा ने बजबन के शौक को जुनून बनाया खेलों की दुनिया में अपनी जगह तलाशी भाला फैंक और गोला फैंक की अंतराश्ट्रे खिलाडी बनी विलचेर के साथ वोटरसाइकल और कार रेसिंग में लिम का रिकॉर्ड बनाया तो यम्नानदी को पार कर तैराकी में नए केर्दिमान थापित किये Commonwealth से लेकरेशन गेम्स में मेडल जीतने वाली Arjun Award से सम्मानित ये खिलाडी अब व्यवस्थागत खामियों को दूर करने के लिए आवाज बुलंद कर रही है Women are designed to be multitaskers Women are born shock absorbers विकलांगता की सारी सीमाओं को पीछे छोड़ने वाली ये पहली भारत ये बेटी है जो पैरा उलम्पिक यानि शारी क्रूप से विशेश लोगों के लिए होने वाले खेलों में भारत का नित्रित्म कर चुकी है दीपा की कोशिशों का ही नतीजा है कि हवाई जहाज में विल्चेयर पर सफर करने वालों की बॉडिंग पास पर मरीज की जगह मिहमान लिखा जाता है तो खेल मंत्राले पैरा खेलों में पदक जीतने वालों को भी बराबर पुरसकार राशी देना शुरू कर चुका है ये देश का स्वाभीमान है हमें इन पर अभीमान है कहते हैं बेटियों में सेहन करने की उक्षमता खुद्रत ने जारा दी है दीपा मलिक ने उन तमाम कहावतों को हकीकत में तखील किया है